आवाज की दुनिया के चाहने वाले सभी दोस्तों का स्टडी विद फौजी फैमिली में मैं कमांडो आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आज हम एक और महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ने वाले हैं। तो इसमें दोस्तों हम कौन कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपको पता है कि जब भी आप कोई भी वीडियो देखते हो खासकर ज्योग्राफी का, तो उस समय दोस्तों आपके पास में एटलस होनी चाहिए और एक नोटबुक आपके पास में होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उसको थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे वर्ल्ड ज्योग्राफी यानी दोस्तों विश्व का भूगोल, और इसका दोस्तों चैप्टर नंबर 52 यानी दोस्तों विश्व के भूगोल से संबंधित आज एक और महत्वपूर्ण अध्याय जो कि हमारा है चैप्टर नंबर 52 यानी दोस्तों बावनवां अध्याय पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले दोस्तों इक्यावन वीडियो इस YouTube channel पर अपलोड कर दिए गए हैं और मैं आशा करता हूं दोस्तों उन वीडियो को आपने देख लिया होगा और उनसे जो जो महत्वपूर्ण नोट्स बनाने हैं वो आपने बना लिए होंगे। अब दोस्तों आज का जो वीडियो है वो हमारा रहने वाला है कृषि के ऊपर। वैसे दोस्तों भारत कृषि प्रधान राष्ट्र है, इसलिए दोस्तों कृषि से संबंधित क्वेश्चन भी बन सकते हैं और बाकी दोस्तों अगर एग्जाम की दृष्टि से देखा जाए तब भी महत्वपूर्ण है। और बाकी दोस्तों अगर हमारे लिए देखा जाए तो हम जो भी खा पी रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ कृषि की ही then है दोस्तों। अगर खेती-बाड़ी नहीं होगी तो दोस्तों आप खाने वाली कोई भी चीज़ जो भी आप खा रहे हैं वो कैसे बनेगी वो दोस्तों आप कल्पना करके देखिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम कृषि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख लेते हैं सबसे पहले कृषि यानी Agriculture के कितने चरण होते हैं। अब दोस्तों चरण में पहला जो चरण है वो आएगा आपका निवेश, उसके बाद में प्रक्रम, उसके बाद में दोस्तों आपका आएगा निर्गत। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कृषि के प्रकार। कृषि के प्रकार में दोस्तों स्थानांतरित कृषि के बारे में देखेंगे, इसको झूम कृषि भी कहते हैं और इसको काटना और जलाना या फिर दोस्तों इसको बुश फेलो कृषि भी कहते हैं। इसके बारे में दोस्तों देखेंगे जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे निर्वाह कृषि के बारे में, विस्तृत कृषि के बारे में देखेंगे, मिश्रित कृषि होती है उसके बारे में देखेंगे, भूमध्य सागरीय कृषि के बारे में, बागवानी कृषि और गहन कृषि के बारे में देखने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों विश्व में कृषि योग्य भूमि दोस्तों कितनी है, उसका क्या प्रतिशत है, किस देश में कौन सी फसल सबसे ज्यादा होती है वो देखेंगे। और उसके बाद में दोस्तों विश्व के प्रमुख देश और कृषि पर आधारित जनसंख्या के बारे में भी जानकारी लेने वाले हैं। तो उसके बाद में दोस्तों अब कृषि से संबंधित क्या-क्या महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम की दृष्टि से वो हम देखेंगे यहाँ पर। यानी दोस्तों कृषि हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है और इससे संबंधित कितने क्वेश्चन और किस-किस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो आइए दोस्तों अब कृषि की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कृषि के बारे में, तो सबसे पहले दोस्तों आप देखिए ये चीज़, क्योंकि दोस्तों हम जो भी आज परचेज कर रहे हैं, हाँ ठीक है दोस्तों आप खेती बाड़ी नहीं कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों मार्केट में जाने के बाद में हर चीज़ जो भी आपको दुकान पे या कहीं पर भी दोस्तों जो ये अवेलेबल है, किस कारण है, ये दोस्तों इन किसानों की देन है। ये जो किसान भाई है ये दिन रात मेहनत करके दोस्तों इस फसल को सींचते हैं, इसमें पानी देते हैं, कितनी मेहनत करते होंगे दोस्तों, तब जाकर ये फसल पकती है। अब दोस्तों हम कृषि की बात कर रहे थे, यानी दोस्तों Agriculture के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले रहे थे। लेकिन दोस्तों हम जो भी सामग्री बना रहे हैं, जिसमें जो भी हमारे भोजन के रूप में हम काम में लेते हैं दोस्तों, उन सब को पकाकर हम तक भेजने में ये जो हमारे किसान भाई है इनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहता है, सबसे अहम रोल इन्हीं का रहता है। अब दोस्तों ये आप देख पा रहे होंगे, आप तो एकदम आराम से घर में बैठे होंगे, हाँ ठीक है आपके पास में जॉब है, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन दोस्तों ये अनाज परचेज करने के लिए दोस्तों ये किसान है, इन्हीं का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर ये किसान अनाज नहीं उपजाएंगे या फिर दोस्तों ये उपजाकर ये अपनी आवश्यकता के अनुसार या जितना इनको चाहिए उतना ही उपज करेंगे ये, तो दोस्तों बाकी मार्केट के अंदर इनकी क्या हाल होगी, ये जितना भी सामान है किस तरह से महंगाई बढ़ती है वो सब आपने दोस्तों देखा होगा। लेकिन दोस्तों आप कल्पना कीजिए, आप थोड़ा बहुत भी ठंडी में भीगने से पानी से कितना डरते हैं, लेकिन दोस्तों किसानों को आपने देखा होगा सर्दियों के महीने में फसल पर दोस्तों किस तरह से पानी का ये छिड़काव करते हैं, इन पर ये दोस्तों खाद खाद वगैरह है या फिर जो दवाइयाँ इनमें डाली जाती है वो है। साथ ही में दोस्तों इनका चाहे कितनी भी गर्मी क्यों ना हो दोस्तों, ये खेती बाड़ी में अपना इस तरह से मगन रहते हैं कि ये न तो सर्दी को सर्दी समझते हैं न गर्मी को गर्मी, क्योंकि दोस्तों इनका काम यही है कि सर्दी है तब सर्दी में अगर फसल में पानी देना है। तो दोस्तों आपने देखा होगा ये राजस्थान हरियाणा साइड में और पंजाब साइड में दोस्तों अगर आपने गेहूं की फसल देखी होगी जहां पे ड्रिप सिंचाई से पानी दिया जाता है, तो वहां पर क्या होता है दोस्तों, सर्दियों के मौसम में ये जो गेहूं की फसल है इस पर पानी जम जाता है बर्फ की तरह, लेकिन इस बर्फ के जमे हुए पानी पर भी दोस्तों ये पानी देते रहते हैं। मतलब इतना ठंडा होने के बाद में भी दोस्तों ये है वो अपनी फसल के प्रति कभी भी लापरवाही नहीं करते हैं, उसमें समय समय पर पानी देते हैं। और यही कारण है दोस्तों हम तक ये फसलें हैं वो पक कर हमारे घर तक पहुंच पाती है और उसके बाद में दोस्तों हम उसका सदुपयोग करते हैं। इसलिए दोस्तों हमें अनाज की बर्बादी नहीं करनी चाहिए किसी भी सूरत में, तो आइए दोस्तों अब देख लेते हैं एग्जाम की दृष्टि से क्या क्या महत्वपूर्ण है। कृषि दोस्तों, कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसमें दोस्तों क्या होता है, सबसे पहले फसलें, फल, सब्जियां, फूल आदि उगाए जाते हैं और इनको उगाने के बाद में दोस्तों इसमें पशुपालन भी शामिल किया जाता है। पशु पक्षी पालन, जिस तरह से दोस्तों आपने मुर्गी फार्म देखा होगा या फिर जो हम दूध वगैरह लेते हैं। आज दोस्तों आपने एक चीज नोट की होगी, संपूर्ण भारत के अंदर दोस्तों ऐसा एक भी घर नहीं होगा अगर देखा जाए तो कि जिसमें दूध नहीं आ रहा होगा। दूध तो सब में आता है दोस्तों, जितने भी सवा सौ करोड़ देशवासी है सबको दूध मिल रहा है, लेकिन दोस्तों सबके पास में गाय नहीं है या सबके पास में भैंस नहीं है, लेकिन फिर भी दूध कहाँ से आ रहा है? वो दूध यहीं से आ रहा है दोस्तों। ये क्या करते हैं, अपनी खेती बाड़ी के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं। वही कारण है दोस्तों कि हमारे घर तक दूध भी पहुंच रहा है, दही भी पहुंच रहा है, पनीर भी पहुंच रहा है, सब कुछ पहुंच रहा है। इसका मतलब दोस्तों ये जो हमारे प्यारे किसान भाई है इन्हीं का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। इसलिए दोस्तों हम जो भी खाते पीते हैं उससे पहले इन किसानों का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि ये इतनी मेहनत करने के बाद में ये सब हमारे तक पहुंचाते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि इसके तीन चरण होते हैं। अब तीन चरण कौन कौन से होते हैं, उससे पहले दोस्तों हम यहाँ पर देख लेते हैं कि विश्व के आधे लोग कृषि से जुड़ी हुई क्रियाओं में लगे हुए हैं। जैसा कि दोस्तों आपने विश्व के जितने भी देश है उनमें से 50% जो लोग हैं, जितने भी देशों के लोग हैं वो सब खेती बाड़ी में लगभग 50% लगे हुए हैं। और उसके बाद में दोस्तों तीन चरण कौन कौन से, एक है निवेश। निवेश में क्या है दोस्तों, निवेश के अंदर आपका बीज है, जैसे बीज भंडार है, उर्वरक यानी दोस्तों खाद से संबंधित कुछ जो बनाए जाते हैं, मशीनरी जो भी है दोस्तों ये आप देख पा रहे हो ये है, और मजदूर वगैरह आदि इसमें निवेश में शामिल है। उसके बाद में दोस्तों प्रक्रम में अगर देखा जाए तो जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई और कटाई, यानी दोस्तों जो फसल के पकने से लेकर के और फसल की तैयारी होने से संबंधित दोस्तों ये थी। और उसके बाद में दोस्तों निर्गत, निर्गत के अंदर दोस्तों फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पादन इत्यादि, ये दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि कृषि से संबंधित है। इससे संबंधित क्वेश्चन अगर बने तो अपना क्वेश्चन है वो एग्जाम में गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं कृषि के प्रकार। अब कृषि कौन कौन से प्रकार के, कैसे की जाती है, तो यहाँ पर दोस्तों इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। विश्व में कृषि को भौगोलिक दशाओं, उत्पादन की मांग और श्रम तथा प्रौद्योगिकी के आधार पर कई भागों में बांटा गया है। यानी दोस्तों कृषि को अलग अलग भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग है दोस्तों, एक तो भौगोलिक दशा है, उसके बाद में दोस्तों मांग, यानी किस फसल की कहां पर कौन सी मांग हो रही है वहां पर उसके मुताबिक, उसके बाद में श्रम और प्रौद्योगिकी, मतलब ये सब आधार है जिनके आधार पर फसल है वो इस कृषि को अलग अलग प्रकार से बांटा गया है। अब दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन कौन से प्रकार और किस किस तरह से बांटा गया है। तो पहला है दोस्तों यहाँ पर स्थानांतरित कृषि। ये क्या कृषि होती है दोस्तों, इसके बारे में देखते हैं। इसको झूम कृषि भी कहते हैं। अब झूम कृषि किसे कहते हैं दोस्तों, वो भी हम देखेंगे। इसके तहत सबसे पहले जंगल के पेड़ पौधों को और झाड़ियों को काट दिया जाता है, इसके बाद उनको जला दिया जाता है, इसके बाद यहाँ पर खेती की जाती है। यानी दोस्तों जंगल जो होता है उसमें इस प्रकार आप देख पा रहे होंगे, ये जंगल झाड़ियां उनको पहले काटते हैं, इसके बाद में थोड़ा सूखने के बाद में इनको जला देते हैं। जलाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, भूमि तैयार हो जाती है। तैयार होने के बाद में दोस्तों ये इस प्रकार से खेती करते हैं और खेती तब तक करते रहते हैं जब तक उस मिट्टी के अंदर उर्वरा शक्ति समाप्त नहीं होती। यानी दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं सबसे पहले, इसके बाद जब तक उस क्षेत्र की उर्वरा शक्ति समाप्त नहीं होती तब तक उस पर खेती की जाती है। यानी दोस्तों जब तक उसके अंदर फसलें अच्छी हो रही है तब तक उसमें खेती की जाएगी। और जब दोस्तों ये फसल है वो थोड़ी बंजर रूप में होने लग जाएगी, जिस दिन इसमें फसल पैदावार कम होने लगेगी उस दिन क्या करेंगे ये दोस्तों दोबारा दूसरी जगह पे, दूसरा जो स्थान है वहां पर इसी प्रकार की प्रक्रिया अपनाते हुए अपने लिए खेत तैयार कर लेंगे। और इसके बाद में दोस्तों उस क्षेत्र को ये छोड़ दिया जाता है और इसी प्रक्रिया को दूसरी जगह प्रयोग में लाया जाता है। यही कारण है कि इसको काटना और जलाना या फिर दोस्तों इसको बुश फेलो कृषि भी कहते हैं। ये कृषि ज्यादातर दक्षिणी अमेरिका और अमेजन बेसिन में, अफ्रीका के कांगो बेसिन में और दक्षिण पूर्व एशिया में होती है। इस कृषि को अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। अब दोस्तों इन सभी जो क्षेत्र है इससे संबंधित ये महत्वपूर्ण जानकारी है। और यहाँ पर दोस्तों कौन कौन से स्थान पर इसको किस किस नाम से पुकारते हैं वो हम यहाँ पर अब देख लेते हैं। तो यहाँ पर है दोस्तों सबसे पहले आप एक मिनट यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये आपके निर्वाह कृषि। अब निर्वाह कृषि के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। ये कृषि केवल खेती करने के लिए परिवार के निर्वाह मात्र के लिए की जाती है। और उसके बाद में दोस्तों ये खेती अफ्रीका के गिनी तट और भारत चीन के क्षेत्रों में की जाती है। दोस्तों ये भारत और चीन का क्षेत्र है। और उसके बाद में दोस्तों ये देखेंगे हम उत्तरी अमेरिका और ये दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया, ये सब के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लेने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि विस्तृत कृषि, ये क्या कृषि होती है दोस्तों, इसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। और अब दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं विस्तृत कृषि, यानी दोस्तों बहुत ही बड़े आकार में जो खेती की जाती है। और इन खेतों को क्या किया जाता है दोस्तों, जोतों पर यांत्रिक विधियों के द्वारा की जाने वाली खेती को विस्तृत खेती की जाती मानते हैं। यानी दोस्तों बहुत ही एक बड़ा खेत है और उसमें दोस्तों इस तरह से इन मशीनों के द्वारा बुआई की जाती है। उसके बाद में दोस्तों इसमें मजदूरों का प्रयोग काम में लाया जाता है, मशीनों का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा होता है। यहाँ पर प्रति व्यक्ति उत्पादन की मात्रा अधिक होती है, लेकिन दोस्तों प्रति हेक्टेयर उत्पादन कम होता है। इस प्रकार दोस्तों खेती प्रेरी के मैदान और ऑस्ट्रेलिया में की जाती है। ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और प्रेरी के जो मैदान है उसमें इस प्रकार की खेती की जाती है। तो ये दोस्तों खेतियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी। अब दोस्तों खेती-बाड़ी से जुड़ी हुई कुछ और महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं जो कि हमारे लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और एग्जाम के साथ दोस्तों हमें दैनिक जो जीवन चलाते हैं उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे मिश्रित कृषि के बारे में। अब दोस्तों मिश्रित कृषि कौन सी होती है, इसमें क्या होता है दोस्तों, कृषि के साथ पशुपालन भी किया जाता है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं। और इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जो दोस्तों ये किसान लोग हैं वो इस तरह से खेती बाड़ी के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं। यही कारण है दोस्तों हमारे घर तक मॉर्निंग में दूध आ जाता है और उस दूध का फिर हम सदुपयोग करते रहते हैं। तो ये दोस्तों इन्हीं किसान भाइयों और बहनों की देन है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मिश्रित बुआई से अलग होता है। जो मिश्रित बुआई है खेती बाड़ी की वो अलग है दोस्तों और मिश्रित कृषि अलग है। ये दोनों अलग अलग चीजें, क्योंकि दोस्तों मिश्रित बुआई में एक ही खेत में अलग अलग प्रकार की एक ही समय में जो फसलें बोई जाती है कई प्रकार की, उसे तो हम मिश्रित फसल कहते हैं। और फसल के साथ में दोस्तों जब खेती बाड़ी के साथ में क्या किया जाता है, ये पशुपालन, इसको क्या कहते हैं, मिश्रित कृषि कहते हैं। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे भूमध्य सागरीय कृषि। भूमध्य सागरीय कृषि किस प्रकार की है और उसके बारे में कौन कौन से महत्वपूर्ण जानकारी हमें होनी चाहिए वो दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे क्योंकि यहाँ की जलवायु। अब दोस्तों भूमध्य सागरीय जो जलवायु है उसमें जो खेती की जाती है उसको क्या कहते हैं हम, भूमध्य सागरीय कृषि कहते हैं। क्यों कहते हैं वो देख लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ की जलवायु की विशेषता यह है कि यहाँ पर दोस्तों सर्दियों में खूब वर्षा होती है और गर्मियों में भी खूब सूखा रहता है, गर्मियों में खूब सूखा रहता है, जिससे यहाँ पर दोस्तों गर्मी और सर्दियों में अलग अलग प्रकार की खेती की जाती है। और यहाँ पर दोस्तों कृषि दक्षिणी स्पेन, फ्रांस, इटली, ग्रीस, पश्चिम तुर्की और अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्यों में इस प्रकार की की जाती है भूमध्य सागरीय खेती। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है और एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों महत्वपूर्ण है। साथ ही दोस्तों इससे संबंधित जो क्वेश्चन बन सकते हैं उससे भी हम यहाँ पर देख ले रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर है बागानी कृषि। बागानी कृषि के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे बागों बागों तथा फार्मों पर की जाने वाली कृषि को ये कहते हैं दोस्तों बागानी कृषि। जैसे कि दोस्तों केला, रबड़, चाय, कॉफी और कोको आदि खेती होती है। ये चार प्रकार के क्षेत्रों में होती है। अब चार प्रकार के क्षेत्र कौन कौन से दोस्तों, क्षेत्र अलग अलग है। इसमें है दोस्तों आपका उष्णकटिबंधीय, लैटिन अमेरिका, दक्षिणी तथा पूर्वी एशिया, मध्य अफ्रीका और गिनी का तट इसमें महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर इससे संबंधित और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमें पता होना चाहिए उसको देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले एक मिनट, ये है दोस्तों आपकी गहन कृषि, इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। ये क्या कृषि है? ये है दोस्तों कि कम क्षेत्र में अधिक मात्रा में उत्पादन किया जाता है गहन कृषि के द्वारा। इसके तहत निश्चित अवधि में अधिक से अधिक फसलों के उत्पादन है वो कर लिया जाता है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और ये दोस्तों इन फसलों का जो खाद वगैरह है और कुछ जो उपचार दोस्तों कीड़े मकोड़े जो लगते हैं उनको मारने के लिए ये इस तरह से दवाई का भी इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों अगर पहले दोस्तों क्या होता था, बैल और ये ऊंट वगैरह है या फिर भैंसा है, इससे खेती बाड़ी की जाती थी, खेतों की जुताई है वो इसके द्वारा पशुओं से की जाती थी और हल के द्वारा। और लेकिन दोस्तों वर्तमान समय में क्या है, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे परिवर्तन हो गई है उसके बाद में खेती बाड़ी में दोस्तों ये इस तरह से मशीनीकरण का एक युग आया और अब दोस्तों खेती है वो इस तरह से ये जो मशीनें इनसे की जाती है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके तहत अधिक जनसंख्या घनत्व तथा कम भूमि के कारण रासायनिक उर्वरकों तथा उन्नत बीजों और रासायनिक कीटों के प्रयोग के साथ में कृषि की जाती है। ये दोस्तों जापान, जर्मनी, इंग्लैंड जैसे देशों में प्रचलित है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से क्या क्या महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर विश्व में कृषि योग्य भूमि देशों में दोस्तों जो क्षेत्रफल के आधार पर जो प्रतिशत के रूप में वो यहाँ पर दिया गया है। अब दोस्तों बांग्लादेश में कितनी है, वो है दोस्तों बांग्लादेश नंबर वन पे आता है। और वन नंबर पे क्यों आता है दोस्तों, यहाँ पर sixty five point four प्रतिशत फाइव प्रतिशत यानी पैंसठ पॉइंट पाँच प्रतिशत दोस्तों खेती योग्य भूमि है और उस पर खेती की जाती है। और वहीं पे दोस्तों मालदीव को देखा जाए तो ये सिक्सटी फोर है। और उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे मालदोवा में दोस्तों 64 प्रतिशत होती है, डेनमार्क के अंदर 59 प्रतिशत, यूक्रेन के अंदर दोस्तों सत्तावन पॉइंट छः प्रतिशत। उसके बाद में दोस्तों भारत पांचवें नंबर पे आता है जिसके अंदर कितनी प्रतिशत होती है, सत्तावन प्रतिशत। यानी दोस्तों भारत के अंदर जो सत्तावन प्रतिशत क्षेत्र है उस पर क्या होता है, खेती बाड़ी की जाती है। तो ये दोस्तों प्रतिशत के आधार पर था। अब दोस्तों यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी जो कि एग्जाम की दृष्टि से है तो वो देख लेते हैं दोस्तों। जनसंख्या के आधार पर अगर देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे हम विश्व के प्रमुख देशों की कृषि पर आधारित जनसंख्या, यानी दोस्तों विश्व के जितने भी देश है उनमें से कितने देश कृषि पर निर्भर है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले नंबर पर आता है आपका मलावी, जिसके अंदर दोस्तों 92 प्रतिशत, यानी दोस्तों ये जो जितने भी देश है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, आप एक तरफ से इस तरह से दोस्तों ये जो बना रखे हैं, इनको आपको जैसे ने जैसे यहाँ पर बनाया दोस्तों, इन सबको नोट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। और यहाँ पर दोस्तों जो भी आपको खाली स्थान लगता है या जगह लगती है वहाँ पर कुछ न कुछ जो भी इससे संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट है उसको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में आता है सूडान का नंबर, वो भी सत्तासी प्रतिशत है, तुर्की का सत्तर प्रतिशत है, चीन में सत्तर प्रतिशत, भारत में पचपन प्रतिशत, रूस में पचास प्रतिशत, जापान में छत्तीस प्रतिशत, फ्रांस में बीस प्रतिशत, यूएसए में नौ प्रतिशत और यूके के अंदर दोस्तों छह प्रतिशत। ये तो दोस्तों खेती करने वाले जो लोग हैं उनका प्रतिशत था। और अब दोस्तों मैं आशा करता हूं ये जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों जानकारी अच्छी लगती है तो उसको अपने तक ही सीमित नहीं रखना है, अपने दूसरे भाइयों तक शेयर भी करते रहना है और नोट्स बनाते रहना है, रिवीजन साथ साथ में करते रहना है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।